आपप उस बै raise जाउक ने सब्णे दोस्पों यूट्यूब पर काफी सारे लोग सीज्श करते रहते हैं कि how to increase internal storage, how to increase internal memory मैंने भी काफी बार यूट्व पर सीज्श क्या था कि how to increase phone memory और जितने भी वीडियोस मैंने देखे उन में से किसी ने legal way नहीं बताया सभी ने बताया कि आपको अपना फोन रूट करना होगा आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने फोन को बिना रूट किये अपने फोन की इंटर्नल स्टोरेज बढ़ा सकते हो तो गाइज ऐसा करने के लिए आपको सबसे पहले एक मेमोरी काड की जरुवत पड़ेगी मतलब आप जितना स्टोरेज बढ़ाना चाते हो अपने मोबाईल का 4GB, 8GB, 16GB, 32GB, 64GB या उससे भी उपर तो आपको उतने स्टोरेज की मेमोरी काड चाहिए और वो मेमोरी काड लेने के बाद फोन में इंसर्ट कर दीजिए और इंसर्ट कर देने के बाद आपको अपने मोबाईल की सेटिंग्स में जाना होगा और सेटिंग्स में जाने के बाद आपको स्टोरेज में जाना होगा और storage में जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं format as internal storage सब mobiles में यह इस तरह से नहीं आता SD card पर tap करने के बाद वहाँ पर बताता है format as internal storage जब भी आप format as internal storage करते हैं be sure guys अगर आपको कोई भी data उस memory card में हो तो वो erase हो जाएगा और आपकी memory card किसी और mobile में काम नहीं करेगी जिस mobile में आप format as internal करोगे वो memory card सिर्फ उसी mobile में काम करती है तो simply आप format as internal पर क्लिक कर दीजिए और क्लिक कर देने के पाद इस तरह से आपको यहाँ पर permission मांगेगा erase and format के लिए तिस आप erase and format पर क्लिक करतीजिए जैसे ही आप format and erase पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर एक warning मिलती है selecting SD card as an internal storage may lead to lose your personal data after factory reset, software update और OTG Do you want to continue? अगर हाँ तो sure पर क्लिक कर दीजिए और आपकी memory card internal storage में format हो जाएगी और आपके phone का internal storage जो होगा वो बढ़ जाएगा So guys, यह एक थी simple सी video आपके internal storage बढ़ाने के लिए अगर आपको video अच्छी लगी हो तो इस video को thumbs up कर दीजिए और हमारे channel को subscribe भी कर लीजिए इसी तरह के और भी interesting updates आपको मिलते रहेंगे So yeah guys, thanks a lot for watching, bye